इस सवाल में एक स्फीयर गिवन है जिसके सेंटर से एक रस्सी बांधी गई है और इसको यहाँ पे ऐसे लटकाया गया है। इस स्फीयर के ऊपर जब टक इससे आप हैंग करेंगे और दीवार के सहारा लेगा तो दीवार एक नॉर्मल रिएक्शन लगाएगी, उसको आर बोला गया है यहाँ पे, और इसका वेट डब्ल्यू नीचे है। कुल मिला के एक स्फीयर है जिसको रस्सी से टांगा गया है, तो एक रस्सी का टेंशन फोर्स, दीवार का नॉर्मल रिएक्शन परपेंडिकुलर टू दीवार और एक वेट फोर्स, तीन फोर्स लग रहे हैं। इन तीनों के कारण ये रेस्ट पे है। तो आपको निकाल बताना है कि इन चारों ऑप्शंस में से कौन से कौन से करेक्ट है। पहला देखते हैं, T plus R plus T plus W in vector form is zero. तीनों को वेक्टर फॉर्म में ऐड किया है और जीरो के बराबर किया है, तो एक करेक्ट ऑप्शन है। वाई? क्योंकि net force is zero on this sphere because it is in rest in equilibrium. तो पहला तो आपका ये सही है, ये स्टेटमेंट सही है। सेकंड देखते हैं, T square equal to R square plus W square. अगर मैं इन दोनों को ऐड करूं, आर और डब्ल्यू को, दोनों परपेंडिकुलर हैं, तो ऐड करने पे जो वेक्टर बनेगा उसका मैग्नीट्यूड कितना होगा, R square plus W square का अंडर रूट। जो इन दोनों को ऐड करके यहाँ पे देखें तीन वेक्टर बन रहे हैं, एक टी, एक आर और एक डब्ल्यू। इन दोनों को आप ऐड करेंगे तो जो वेक्टर आएगा उसका मैग्नीट्यूड तो होगा R square plus W square का अंडर रूट, और वो जो वेक्टर आएगा उस वेक्टर को इस वेक्टर के अपोजिट होना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि इन दोनों को जोड़ के आपने एक बना लिया और नेट जीरो होना है, तो इन दोनों को जोड़ के जो एक बना वो पहले वाले को काटना चाहिए, तो इसलिए r plus W का जो वेक्टर बनेगा वो इसके अपोजिट बनेगा, इस t vector के अपोजिट बनेगा। इसका मैग्नीट्यूड ये हो गया, इसका मैग्नीट्यूड t है, दोनों अपोजिट हैं, तो आप क्या करेंगे, दोनों को स्क्वायर करके ऐड बराबर कर सकते हैं, कर सकते हैं। तो T square is equals to R square plus W square. तो ये ऑप्शन बी भी आपका करेक्ट है इस केस में। कैसे किया इस पार्ट में हमने आर और डब्ल्यू से जब एक वेक्टर बनाया तो उसका magnitude under root R square plus W square आया। अब जो इसका रिजल्टेंट आया है वो टेंशन फोर्स के अपोजिट होना चाहिए, क्योंकि आपको नेट फोर्स जीरो चाहिए, तो टेंशन फोर्स के अपोजिट है और उसका मैग्नीट्यूड ये है। अब अपोजिट है उसको काटना है तो दोनों का मैग्नीट्यूड बराबर होगा, मैग्नीट्यूड बराबर है तो उनका स्क्वायर भी बराबर होगा, तो T square equal to R square plus W square. Option B is also correct. Option D check कर लेते हैं। डी में वही लगेगा, अगर आप देखें ये आर है, ये डब्ल्यू है, ये टेंशन है, और टेंशन में दिस एंगल इज थीटा, तो ये एंगल भी थीटा रहेगा। इस टी को आप दो पार्ट में ब्रेक कर लें, एक टी कोस थीटा एक टी साइन थीटा। तो टी कोस थीटा T cos theta is W और T sine theta, T sine theta is R. Divide करेंगे tan theta is equals to R by W या R equal to W tan theta. Option third भी करेक्ट है, ऑप्शन ऑप्शन डी भी करेक्ट है, ऑप्शन सी करेक्ट नहीं है क्योंकि T is not directly equal to sum of R and W। Vector form में करेंगे तो हो सकता है, बट यहाँ पे ये आपका R और W का मैग्नीट्यूड को जोड़ के T का मैग्नीट्यूड नहीं बनेगा, क्योंकि ये तो हमने देखा कि इनके मैग्नीट्यूड्स के बीच का रिलेशन ये है, तो ये नहीं हो सकता। तो आपका C इनकरेक्ट है। कौन से कौन से सही हो गए? A, B और D। A B D, option third is correct. Thank you.